दोस्तों सबसे ज़्यादा पसंद करने वाले प्लांटों में पम प्लांट आता है। दोस्तों ये प्लांट देखने में बहुत ही खूबसूरत होता है, बहुत ही कम केयर में ये ग्रो हो जाता है और बहुत सालों साल आपके घर में रहता है। साथ ही आप इसको इंडोर से लेकर आउटडोर तक बड़े ही खूबसूरत तरीके से इसको सजा कर रख सकते हैं। ये कहीं पर भी एडजस्ट हो जाता है बड़े ही आसानी से। लेकिन दोस्तों इस पम प्लांट का एक कॉमन प्रॉब्लम होता है, वो है दोस्तों इसका पत्तियों के ऊपर ब्राउननेस आ जाना, यानी कि इस पत्तियों की टॉप को आप देखिएगा कि धीरे धीरे वो ब्राउन कलर का आ जाता है। वो किस लिए होता है, क्या उसका रीज़न है, उसका सोल्यूशन क्या है, वो सब बताऊंगा आज की इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों पम प्लांट की जो पत्तियां है ये ब्राउन हो जाने के पीछे मुख्य 5 कारण होता है। सबसे मुख्य कारण है दोस्तों इसमें ओवर वाटरिंग करना, यानी कि आप लोगों में से जो लोग नए हैं वो लोग ये सोचते हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा पानी देंगे तो उनका प्लांट जल्दी से जल्दी ग्रो होगा, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। आप लोग ज़्यादा पानी डालने से आप ही के प्लांट का नुकसान करेंगे और इसका रीज़न आपकी प्लांट की पत्तियां धीरे धीरे ब्राउन होना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों आप जब भी पानी डालिएगा बहुत ही सोच समझ कर पानी डालिएगा, बैलेंस वाटरिंग कीजिएगा, हमेशा इसकी मिट्टी को चेक कर लीजिएगा। जब मिट्टी सूख जाए तभी आप इस पर पानी डालिएगा। दोस्तों दूसरा मुख्य कारण है इसका सॉइल मिक्सचर। दोस्तों सही सॉइल मिक्सचर की आपको ज़रूरत है। आप अगर आउटडोर में रख रहे हैं तो अलग तरह के सॉइल मिक्सचर आपकी ज़रूरत है और अगर इंडोर में रख रहे हैं तो अलग तरह से आपको इसका सॉइल मिक्सचर तैयार करना होगा। नहीं तो अगर इंडोर में रखेंगे और आउटडोर वाला सॉइल मिक्सचर रहेगा तो उसमें बहुत ज़्यादा पानी होल्ड होने की वजह से भी आपकी जो प्लांट की पत्ती है वो ब्राउन होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि इंडोर में जो प्लांट हम लोग रखते हैं उसका जो सॉइल मिक्सचर होता है वो बहुत ही कम मात्रा में नमी को पकड़ के रखता है, क्योंकि हमारे इंडोर में रहने वाले प्लांटों पर डायरेक्ट रोशनी नहीं पहुंचता है, तो इसीलिए उसकी जो पानी का रिक्वायरमेंट है वो बहुत ही कम होता है। इसीलिए उसका मिट्टी इस तरह से आपको तैयार करना होगा जिसमें कम से कम मॉइस्चर पकड़ के रख सके। दोस्तों तीसरा जो मुख्य कारण है वो ज़्यादातर पुराने प्लांटों में होता है, क्योंकि दोस्तों पुराने प्लांटों की जो रूट है वो धीरे धीरे बाउंस होना शुरू हो जाता है आपकी पॉट से। आप प्लांट को लगाने के बाद लगभग 2-3 साल रख देते हैं और उस पॉट को आप चेंज नहीं करते हैं, तो इससे क्या होता है आपकी प्लांट की जो रूट है वो पूरा पॉट में भर जाता है और उसमें ज़रा सा भी स्पेस नहीं बचता है, जिसकी वजह से आपकी प्लांटों की न्यूट्रिशन की कमी हो जाता है और उसका जो पत्तियां है वो धीरे धीरे ब्राउन होना शुरू हो जाता है। तो इसीलिए आपके पास जितने भी पुराने प्लांट है जिनकी पत्तियां ब्राउन होना शुरू हो चुका है, आप उनको फ़ौरन रिपोर्ट कर दीजिए, जिससे आपका ये प्रॉब्लम की सोल्यूशन हो जाएगा।
चौथा जो मुख्य कारण है दोस्तों वो है कम पानी देना। दोस्तों आप लोगों में से जो लोग नए हैं वो लोग कई सारे वीडियोस देखकर ये सोचते हैं कि बैलेंस वाटरिंग का मतलब कम पानी देना है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। दोस्तों आप लोगों में से जो लोग नए हैं वो लोग क्या करते हैं, मिट्टी तो उनका सूख जाता है पूरी तरह से, लेकिन आप उसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी नहीं डालते हैं। तो इसलिए ज़रूरत जितना है उतना आप इसको पानी दीजिए। ऐसा नहीं है कि आपकी प्लांट की मिट्टी सूख चुका है और आप बस थोड़ा सा ही पानी उसमें डाल रहे हैं, वो भी आपके प्लांट के लिए पर्याप्त नहीं है, तो उसमें भी आपके प्लांट की नुकसान ही है। बहुत कम पानी डालना यानी कि आपका प्लांट धीरे धीरे स्ट्रेस में चला जाएगा, जिससे आपकी प्लांट की पत्तियां ब्राउन होना भी शुरू हो जाएगा। दोस्तों पांचवा जो मुख्य कारण है वो है फंगस हमला। आपके प्लांट में फंगस हमला हो चुका है, जिसकी वजह से आपकी प्लांट की जो पत्तियां है वो धीरे धीरे ब्राउन होना शुरू हो चुका है। तो इसका जो सोल्यूशन है वो है, आप जब भी आप इस पर पानी डाल रहे हैं तो हो सके तो इसकी पत्तियों को भी अच्छी तरह से आप धो दीजिए, या फिर समय समय पर आप इसकी पत्तियों को साफ कर दें, जिससे ये फंगस हमले से बचा रहेगा। और फिर भी अगर हो रहा है तो आप हर 15 दिन में एक बार एक अच्छे से फंगिसाइड लीजिए, 1 लीटर पानी में मिलाकर आप इसको अच्छे से स्प्रे कर दीजिए। साथ ही थोड़ा सा आप इसकी जड़ों में भी डाल सकते हैं, जिससे आपका प्लांट पूरी तरह से फंगस से सेव हो जाएगा। तो दोस्तों यही मुख्य 5 कारण है आपकी पंप प्लांट की जो पत्तियां है वो ब्राउन हो जाने के पीछे। दोस्तों मैं और एक एक्स्ट्रा टिप दूंगा आपको, वो है दोस्तों आपकी पंप प्लांट में आप समय समय पर खाद डालते रहिएगा, यानी कि हर महीने कोई भी एक अच्छा सा कॉम्पोस्ट खाद लीजिए और आपकी पंप प्लांट को आप दे दीजिए। दोस्तों हमारे पंप प्लांट में ना ही फूल आता है ना ही फल आता है, तो इसीलिए इसको जो न्यूट्रिशन की ज़रूरत है, जो फर्टिलाइज़र की ज़रूरत है वो बहुत ही कम होता है। तो इसीलिए महीने में एक बार कोई भी एक अच्छे से कॉम्पोस्ट खाद लीजिए और आप इसको दे दीजिए, अच्छे से इसकी मिट्टी का गुड़ाई कर दीजिएगा उसके बाद, जिससे आपका पंप प्लांट सालों साल टिका रहेगा और बहुत ही अच्छी तरह से ग्रोथ भी लेगा। तो दोस्तों इसी तरह से आप अपनी पंप प्लांट का ख्याल रखिए, जिससे आपके पंप प्लांट भी देखने में भी खूबसूरत लगेगा और आप इसको कहीं भी बहुत ही अच्छी तरह से सजा कर रख भी सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस यही तक, मिलेंगे हम फिर दोस्तों अगले वीडियो में। तब तक के लिए देखते रहिएगा दोस्तों Garden World SD के बाकी वीडियोस को। चलता हूँ दोस्तों।